क्या कभी आपने ये सूचा है कि जिस तरह हम इंसान इस दुनिया को देखते हैं, बाकी सबी जीव को भी दुनिया ऐसी ही दिखाई देती है। हम इंसानों के अंदर जो आखें हैं, उनकी केपिसिटी सिर्फ विजिबल लाइट को ही देखने की हैं। लेकिन जानवरों की आखें ऐसी लाइट को भी देख सकती हैं, जिन लाइट को हमारी आखें नहीं देख सकती हैं। प्रिकाश का बहुत बड़ा ऐसा भाग है जो हमें दिखाई नहीं देता और प्रिकाश का ये भाग अपने अंदर एक अतरंगी दुनिया को समेटे हुए है लेकिन हमारी पृत्वी पर कुछ जीव ऐसे भी मौझूद है जो इस प्रिकाश को देख सकते हैं और इस अतरंगी दुनिया के अंदर ही जीते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं डंग बीटल की यानि कि गोबर के किड़े की जिसको आम भाशा में गुबरेला भी कहते हैं डंग बीटल के पास ऐसी आखे है जो पोलराइज लाइट को डिटेक्ट करने में सक्षम है और ये हमारी गेलक्सी यानि कि मंदाकनी आकाश गंगा की हेल्प लेकर रात में भी अपना रास्ता ढूंड सकते हैं डंग बीटल पृत्वी पर से ही हमारी गेलक्सी को देख सकते हैं इन्हें डिम लाइट भी साफ दिखाई देती है इस बात का पता वैग्यानिकों को एक रिसर्च के बात पता चला जब रात के समय वैग्यानिकों ने इस डंग बीटल को बिलकुल स्ट्रेट लाइन में जाते हुए देखा ये डंग बीटल हमारी आकाश गंगा की लाइट का इस्तमाल करके अपने रास्ते पर जा रहे थे अब हम बात करते हैं बास के बारे में जोगी एक ब जूरिया यूवी लाइट पढ़ने पर चमकता भी है इसी वज़ा से बाज आसमान में ही से जमीन पर धौट रहे चूहों के यूरीन को डेटेक्ट करके उन्हें आसमान में से भी देख लेता है और पकड़ लेता है अब दोस्तों हम जानते हैं बिल्ली के बारे में एक बि ये बहुत कम लाइट में भी चीजों को बिल्कुल साफ और आसानी से देख सकती है इसके अलावा बिल्ली यूवी लाइट को देखने में भी सक्षम है इसी वज़ा से बिल्ली को आसमान में हम से ज्यादा तारे दिखाई देते हैं अब अगर हम बात करें उन जीवों की ज कलरफुल चीज सिर्फ काली और सफैद रंगी ही दिखती है और ये मशली दुनिया का सबसे खतरनाक शिकारी भी माना जाता है इसका नाम है शार्क अगर ये मशली नाइट इसकाई को देख सकती है इस मशली को सब कुछ ब्लेक और वाइट दिखाई देता है अगर हम मेंड को नाइट इसकाई भी धुन्दला दिखाई देता है या फिर नाइट इसकाई दिखाई ही नहीं देता क्योंकि इसकाई में कोई मूमेंट नहीं होता ये पूरी तरह से एस्थेटिक है अब दोस्तों बात करते हैं रेप्टाइल्स की रेप्टाइल्स में अगर हम साप को पूरी तरह अंधा होता है। और इसी वज़ा से गिर्गेट एक टाइम पर दो चीजों की उपर फोकस रख सकता है। और चुवावी किर्गेट की तरह अपनी आँखों की चारों और घुमा सकता है। और एक टाइम पर दो चीजों के उपर फोकस रख सकता है। तो डाइनसौर की आँखों के पास बाइनकल और विजन था। जिसकी वज़ा से डाइनसौर बहुत दूर से ही अपने शिकार को देख लिया करते थे। जिस तरह से दूरवीन से हर चीज बिलकुल करीब दिखाई देती है। इस तरह डाइनसौर को अपनी आँखों से दूर की भी हर चीज बिलकुल पास दिखाई देती थी। ऐसे ही अगर बात आए कबूतर की तो कबूतर की नजर भी बहुत तेज होती है। कबूतर को भी आसमान से ही धर्ती पर पड़ा खाने का दाना दिखाई दे जाता है। और इतनी उचाई से भी आकर इस दाने को खा लेता है। और दोस्तों कबूतर अपनी इस नेविगेश डॉकुनाइट स्काई भी सिर्फ ब्लू और वाइलेट शेड में दिखाई देती है अब दोस्तों हम जानते हैं एक कीड़े के बारे में जिसके पास इस दुनिया का सबसे पावरफुल वीजन मौजूद है यह कीड़ा है मच्छर या मक्ही इनकी आँखों में एक सूपर पा इसके जैसे हो जाता है इसलिए मक्हीओं को पकड़ पाना नामुम्किन है अगर हमारे पास मक्हीओं के जैसा विजन होगा तो हमें कोई भी नहीं पकड़ सकता दोस्तों इस दुनिया मौजूद सभी जीवों की आँखों से यह दुनिया अलग अलग दिखाई देती है हम सिर्फ विजिबल लाइट को ही देख पाते हैं अगर हम यूवी रेज, एक्स रेज, इंफ्रा रेज, रेडियो पे, गामा रेज को भी देख पाते हैं तो क्या होता हमारे वैज्यानिकों का कहना है कि हमारी आँखों ने अगर इन सभी लाइट को देखना शुरू कर दिया तो हमारा दिमाग पागल हो सकता है क्योंकि हमारे दिमाग की कैपसिटी इतनी ज्यादा नहीं है वो इन सभी लाइट की फ्रिक्वेंसी को एक साथ नहीं जेल सकता तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आईएगे अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरू कीजिएगा और ऐसी और अमेजिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्स्ट्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा मिलते हैं आपसे एकली वीडियो में तब तक अपना बहुत सारा द्यान रखिएगा